फ्रेंड्स आज हम गोला कबाब बनाएंगे रेसिपी बहुत ही इजी है इसे कैसे बनाना है आईए हम देख लेते हैं अब आप बनाने के लिए हमने यहां आदा किलो कीमा लिया है, कीमे को हमने अच्छे से मिक्सी में और चला के अच्छे से बारिक कर लिया है, यह बहुत अच्छे से बारिक हो चुका है, हमें इसी तरह का करना है, अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, थोड़ा सा नमक डाले पॉडर हों एक फडिकरल के दर से फिरिए जलें आनीज से स्वेल मिर्जें पनीचे-पिक आ ये लिंगे हमने इ provide पॉड़ य Любाय अनीन इलें विठल में judges कि राभार्ण येरेम आनीन ही पायर फ्राय करें मिक्सी हैं कर लिए इसमें डाल दिंगे 3 टेबिली स्पून हमने दूद की घर की जमी हुई मलाई लिए इसे हमने फेट लिया है और इसको भी इसमें डाल दिंगे इससे बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा और मोईस्टर भी पेदा होगा देड़ चमाच जिंजर गार्ली का पेस्ट आफ स्वीएड कर दिंगे 1 ऐस ले मन घृष कर दिंगे ह ? 1 आफ टीस्पोन डॉये पपायच का पौडर हमने प्रफी आसे चीज़ों मिला दिया है वहां सब चीजों को अच्छ है मिक्स कार दिंगे हमने जो पपीते का पावडर मिला यञा है इससे टेंडरा आइस अच्छ अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है और मिक्स कर लेने के बाद कीमे को साइड में लगा दिया है ताकि इसमें बाउल आ सके फिर हम इसमें एक चार कॉल रखेंगे और थोड़ा सा घी एपलाई कर दिंगे हम इसमें इसमें इसे क्या होगा कि हमारे कीमे में बहुत अच्छा फ्ल हम इसे वापस से मिक्स कर दिंगे सारी चीजों का फ्लेवर इसमें पहुच गया है यहां गोला कबाब बनाने के लिए प्लेट लेंगे हमने यहां एक पैंसिल ली है आपके पास कोई स्ट्रा हो या अगर कोई स्टिक हो आप वो भी ले सकते हैं हर घर में पैंसिल अवालेबि करते जाएंगे और इस तरह से एक एजिली हमारा गोला कबाब तैयार हो गया है साइज आपको जो भी रखना हो आप रख सकते हैं हम इसी तरह से दूसरा भी गोला कबाब बना लेंगे बहुत इजी है इसे बनाना और इस तरह से हलके हाथों से घुमाते हुए हम तैयार कर यहां यहां गरम हो गया है हम एक करके गोला कबाब रखते जाएंगे अब हम इसकी साइड चेंज करते जाएंगे कर दिया हमने एक साइट से प्राइब हो गाए हम दूसरी साइट भी अच्छे से इसे कुफ करेंगे के लार बोट अच्छा आ गया है और बोट अच्छी खुश्बू भी आ रही है यह अच्छे से प्राइ होगा है जरुवत लगने पर आप इसमें और ऑईल डाल सकती है इसमें एक ट्विस्ट और देंगे अब एक और ट्विस्ट और मार्केट वाला लुक देने के लिए हमने गरम पे पेन को चड़ा के रखा है जिसमें हमने एक चम्मच ऑईल डाल दिया ह यहां मीडियम साइस की दो प्यास लिए है जिसे हमने गॉल गॉल स्लाइसज में इसमें हमने डाल ढूरा देंगे हमें इसे हखे हातों से चला लेना हैं और अब हम गेस की फ्लेम को आफ कर दिंगे और इसे सर्फ कर लिंगे आप इसे चटनी के साथ राइते के साथ जेसा मन चाहे इंजॉय कर सकते हैं अगर आपको मेरे गोला कबाब की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक जरूर करें अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्र करें फैमली और फ्रेंड्स में जरूर शेयर करें और कमेंट में जरूर बताएं आपको मेरे गोला कबाब की रेसिपी केसी लगी